नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर और दिवाली की इस वीडियो में। diwali 2020 की ये वीडियो बहुत ही खास है क्योंकि हम इस वीडियो में आपको बहुत सी जानकारी देने वाले हैं। दोस्तों, हम इस वीडियो में आपको ये भी बताने वाले हैं कि दिवाली किस दिनांक को होगी, कब अमावस्या की दिनांक होगी, किस प्रकार से आपको पूजा करनी है, लक्ष्मी प्रसन्न कैसे होंगी और आपको दरिद्रता समाप्त करने के बहुत से उपाय, उसके साथ साथ करियर के उपाय भी हम आपको बताने वाले हैं। और अनेक प्रकार की धन धान्य की अगर आपको परेशानी है तो उसके लिए भी हम आपको दिवाली की विशेष वीडियो में आपको उपाय बताने वाले हैं। तो प्लीज़ आप इस वीडियो पर अंत तक ज़रूर बने रहें। और दोस्तों, आपसे पीसफुली रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक भी हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को चालू कर लें ताकि जब भी नई और लेटेस्ट वीडियो आए उसकी जानकारी सबसे पहले आप ही को मिले। दोस्तों, सबसे पहले तो दिवाली की दिनांक की बात कर लेते हैं। दोस्तों, हिंदू पंचांग के अनुसार बहुत ही विशेष प्रकार से दिवाली का त्यौहार अब की बार आने वाला है, तो आप सभी ध्यान से सुन लीजिए। तेरह नवंबर 2020 को संपूर्ण भारत विश्व में छोटी दिवाली का पर्व मनाया जाएगा, लेकिन बड़ी दिवाली का पर्व हमेशा की तरह एक दिन बाद चौदह नवंबर 2020 को मनाया जाएगा। उसके पश्चात बात आती है अमावस्या की दिनांक की, तो अमावस्या की दिनांक इस बार होगी पंद्रह नवंबर 2020 की। दोस्तों, भारतीय पंचांग के अनुसार इसी प्रकार की दिनांक निर्धारित की गई है दिवाली और अमावस्या के लिए। तो दोस्तों, अब जो बहुत ही महत्वपूर्ण उपाय हैं दिवाली के लिए उनकी चर्चा कर लेते हैं। दिवाली पर लक्ष्मी पूजन के बाद घर के सभी कमरों में शंख या घंटी बजाना चाहिए। इससे घर में नकारात्मक ऊर्जा और दरिद्रता बाहर चली जाती है और इससे माँ लक्ष्मी घर में आती हैं और बहुत ही प्रसन्न होती हैं। दोस्तों, अगला उपाय है तेल के दीपक का। दिवाली पर तेल का दीपक जलाएं और दीपक में एक लौंग डालकर हनुमान जी की आरती करें। किसी हनुमान जी के मंदिर में जाकर भी आप इस तरह से दीपक जला सकते हैं। किसी शिव मंदिर में जाकर आप दिवाली के दिन वहाँ पर शिवलिंग पर अक्षत यानी कि चावल भी चढ़ा सकते हैं। और दोस्तों, एक बात का विशेष ध्यान रखें, इनमें से किसी भी प्रकार का कोई भी चावल टूटा हुआ न हो। शिवलिंग पर हमेशा आपको साबुत चावल ही चढ़ाने चाहिए। और सबसे बड़ा और महत्वपूर्ण उपाय हम आपको बता देते हैं, महालक्ष्मी को प्रसन्न करने का सबसे महत्वपूर्ण और बड़ा उपाय है महालक्ष्मी के पूजन में पीली कौड़ियाँ भी रखनी चाहिए। ये कौड़ियाँ पूजन में रखने से महालक्ष्मी बहुत ही जल्द प्रसन्न होती हैं। आपकी धन संबंधी सभी प्रकार की परेशानियाँ खत्म हो जाती हैं यह उपाय करने से। और दिवाली के पूजन में अगर आप माँ लक्ष्मी का पूजन करते हैं तो उसमें हल्दी की गांठ भी साथ में रखनी चाहिए। पूजन पूर्ण होने पर उस हल्दी की गांठ को आप जहाँ पर भी अपना धन रखते हैं वहाँ पर अवश्य ही रखें। इससे आपके धन धान्य में लाभ बहुत ही जल्द होगा। दीपावली पर एक और बहुत ही महत्वपूर्ण और विशेष उपाय है, ये उपाय भी आप ध्यान से सुन लीजिए। दिवाली के दिन झाड़ू अवश्य ही खरीदना चाहिए। पूरे घर की सफाई नई झाड़ू से करनी चाहिए। जब झाड़ू का काम न हो तो उसे छिपा कर रख देना चाहिए। और दिवाली के दिन आपको किसी भी मंदिर में झाड़ू का दान देना चाहिए। यदि आपके घर के आसपास कहीं महालक्ष्मी का मंदिर है तो वहाँ गुलाब की सुगंध वाली अगरबत्ती भी आप दान कर सकते हैं। इस दिन अमावस्या रहती है तो आप इस तिथि पर पीपल के वृक्ष को जल अर्पित कर सकते हैं। ऐसा करने से काल सर्प दोष या शनि दोष भी आपकी कुंडली से समाप्त हो जाते हैं। दिवाली पर आप कुछ और विशेष बातों का ध्यान रखें। दिवाली पर लक्ष्मी का पूजन करने के लिए स्थिर लगन श्रेष्ठ माना जाता है। तो स्थिर लगन में आप पूजा करने पर माँ लक्ष्मी स्थायी रूप से घर में निवास करती हैं। पूजा में लक्ष्मी यंत्र, कुबेर यंत्र और श्री यंत्र रखना चाहिए। यदि स्फटिक का श्री यंत्र हो तो सर्वश्रेष्ठ रहता है। अपने घर के आसपास किसी भी पीपल के पेड़ के नीचे तेल का दीपक आप जला सकते हैं। उस उपाय को करने से दिवाली की रात्रि में अगर आप ये उपाय करते हैं तो इस उपाय को आप चुपचाप करके घर पर लौट आएँ, पीछे मुड़कर बिल्कुल भी न देखें। ये इस उपाय की विशेष सावधानी है। और एक और विशेष महत्वपूर्ण उपाय है लक्ष्मी माँ को प्रसन्न करने के लिए। दीपावली की रात को लक्ष्मी पूजन करते समय एक थोड़ा बड़ा घी का दीपक जलाएँ जिसमें नौ बत्तियाँ हों और नौ की नौ बत्तियाँ आप लगाकर जलाएँ और लक्ष्मी माता की पूजा करें। दीपावली की रात में लक्ष्मी पूजन के साथ ही अपनी दुकान, कंप्यूटर या फिर आपकी कमाई का जो साधन है, बिजनेस है, वहाँ पर भी दीपक अवश्य ही जलाएँ। लक्ष्मी पूजन के समय एक नारियल लें और उस पर चावल, कुमकुम, पुष्प आदि अर्पित करें और उससे भी पूजा करें। इससे महालक्ष्मी माता बहुत ही जल्द प्रसन्न होती हैं। दीपावली के दिन यदि संभव हो तो किसी भी किन्नर से आप एक रुपया ले सकते हैं। किसी भी प्रकार का किन्नर से पैसा लेने पर आपके घर में बरकत आती है और पैसों की हानि कभी भी नहीं होती। प्रथम पूज्य गणेश जी होते हैं तो उनको दुर्वा अर्पित करें। दुर्वा की इक्कीस गांठ गणेश जी को चढ़ाने से उनकी कृपा प्राप्त होगी। दिवाली के शुभ दिन यह उपाय करने से गणेश जी के साथ महालक्ष्मी की कृपा भी आपको अवश्य ही प्राप्त होगी। दिवाली की रात को सोने से पहले किसी चौराहे पर तेल का दीपक जलाएं और घर लौटकर आ जाएं। इससे उपाय में आप पलटकर बिल्कुल भी न देखें, चुपचाप सीधे घर पर ही लौट आएं। महालक्ष्मी के चित्र का पूजन अवश्य ही करें दीपावली पर, जिसमें महालक्ष्मी अपने स्वामी भगवान विष्णु के पैरों के पास बैठी हों। ऐसे चित्र का पूजन करने से महालक्ष्मी बहुत ही जल्द प्रसन्न होती हैं और आपके घर में बहुत ही जल्द बरकत आती है। दीपावली पर श्री सूक्त एवं कनकधारा स्तोत्र का पाठ करना चाहिए। राम रक्षा स्तोत्र या हनुमान चालीसा या सुंदरकांड का पाठ अवश्य ही करें। यह दीपावली पर बहुत ही शुभ माना जाता है। यदि संभव हो सके तो दीपावली वाले दिन किसी तालाब या नदी में आटे की गोलियां डाल दें। इससे आपको पुण्य प्राप्त होगा और बड़े-बड़े संकट भी आपसे दूर हो जाते हैं। एक बात का विशेष ध्यान रखें कि माह की हर अमावस्या पर पूरे घर की अच्छी तरह से साफ सफाई रखी जानी चाहिए। साफ सफाई के बाद घर में धूप दीप ध्यान करें। इससे घर का वातावरण पवित्र और बरकत देने वाला बना रहता है। लक्ष्मी पूजन में आप और भी विशेष सावधानियां रखें। लक्ष्मी पूजन में आप सुपारी अवश्य ही रखें। सुपारी पर लाल धागा लपेटकर अक्षत, कुमकुम, पुष्प आदि पूजन सामग्री से पूजा करें और पूजा के पश्चात इस सुपारी को आप तिजोरी में अवश्य ही रखें। घर में स्थित तुलसी का पौधा हो तो आप उस तुलसी के पौधे पर दीपावली वाले दिन, दीपावली की रात्रि में आपको दीपक अवश्य ही जलाना चाहिए और तुलसी को वस्त्र भी अर्पित करना चाहिए। जो लोग धन का संचय बढ़ाना चाहते हैं उन्हें तिजोरी में लाल कपड़ा बिछाना चाहिए। उसके प्रभाव से धन का संचय बढ़ता ही रहता है। और तिजोरी में ऐसा फोटो रखें जिसमें माँ लक्ष्मी बैठी हुई दिखाई दे रही हैं, तो इससे आपके धन में बढ़ोतरी होगी ही होगी। दीपावली की सुबह सुबह शिवलिंग पर तांबे के लोटे से आप जल अर्पित करें। जल में यदि केसर भी डालेंगे तो श्रेष्ठ रहेगा। और दीपावली के लिए माँ लक्ष्मी माता को प्रसन्न करने के लिए सबसे विशेष मंत्र आपको हम बता देते हैं। बहुत ही जल्दी ये मंत्र काम कर देता है और यह मंत्र इतना जल्दी कार्य करता है कि आप रातों रात करोड़पति भी बन सकते हैं।
महालक्ष्मी के महामंत्र ओम श्रीं ह्रीं श्रीं कमले कमलालये प्रसिद्ध प्रसिद्ध श्रीं ह्रीं श्रीं ओम महालक्ष्मी नमः। इस मंत्र का कमल गट्टे की माला से आपको कम से कम 108 बार जाप करना चाहिए। इससे महालक्ष्मी माता बहुत ही जल्द प्रसन्न होती हैं। मंत्र हम आपको दोबारा से बता देते हैं। ओम श्रीं ह्रीं श्रीं कमले कमलालये प्रसिद्ध प्रसिद्ध श्रीं ह्रीं श्रीं ओम महालक्ष्मी नमः। तो इस मंत्र का उच्चारण आप कमल गट्टे की माला के साथ 108 बार ज़रूर जाप करें, तो इससे आपको बहुत ही लाभ मिलने वाला है। तो दोस्तों, दिवाली स्पेशल की इस वीडियो में इतना ही। और दोस्तों, आपसे पीसफुली रिक्वेस्ट अंत में फिर से है, अगर आपने अभी तक भी हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को अवश्य ही चालू कर लें, ताकि जब भी नई और लेटेस्ट वीडियो आए उसकी जानकारी सबसे पहले आप ही को मिले। दोस्तों, हम इस प्रकार की अनेक वीडियोस आपके लिए लेकर आते रहेंगे, तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन की घंटी अवश्य ही दबा लें और नीचे कमेंट में आप अपने इष्ट देव का अवश्य ही नाम लिखें। दोस्तों, जय श्री राम। और इस वीडियो पर केवल 500 लाइक्स का हम लक्ष्य रखते हैं दिवाली के लिए, भगवान श्री राम के लिए। तो हम देखते हैं कितने लोग भगवान श्री राम के लिए और भारतीय विशेष पर्व दिवाली के लिए लाइक करते हैं। तो प्लीज़ 500 लाइक का लक्ष्य आप जल्द से जल्द पूर्ण करें। धन्यवाद। इस वीडियो पर आने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much for watching. Have a nice day and take care. जय श्री राम।